नमस्कार, मैं लूणाराम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक पेज। अभी मैं मौजूद हूँ रोहट के नीमली में, जहाँ पर 18वीं नेशनल जम्बूरी का आयोजन होना है 4 जनवरी से। और आपको बताते हैं सबसे बड़ा स्टेडियम जो जयपुर में स्टेडियम है उससे दुगुनी क्षमता का स्टेडियम, वो भी अस्थायी कैसे बना पूरा दिखाते हैं आपको। एक बार पहले नज़र डालिएगा, ये जो स्टेडियम बनाया गया है एरिना कहते हैं इसे, और भारत स्काउट गाइड के जो लोग हैं उनकी तरफ से ये बनाया गया है। कितना बारीकी से इसका काम हुआ है वो देखिए, पूरा का पूरा जो है लकड़ी से बनाया गया है, अस्थायी है, कोई स्थायी भी नहीं है। जैसा जयपुर में स्थायी स्टेडियम है वैसा स्थायी नहीं है, लेकिन अस्थायी होते हुए भी इसकी जो बारीकी से देखो आप कि किस तरीके से इसे बनाने में जो चीज़ें लगाई गई है, कितनी सजावट की गई है, और आपको दिखेगा कि जो स्टेडियम है वो स्थायी रूप से कैसे बनाते हैं उस तरीके का पूरा आपको दिखाया गया। ये पूरा का पूरा लकड़ी का स्टेडियम है। स्काउट गाइड के अधिकारी मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे जानते हैं। सर, कैसे बनाया गया है, किस तरीके से है, क्या क्षमता रहेगी इसमें?
सर, जैसा कि अभी आपने कहा ही है कि अट्ठारहवीं राष्ट्रीय स्काउट गाइड जम्बूरी जो है राजस्थान में सड़सठ साल बाद यहाँ पर आयोजित हो रही है और माननीय मुख्यमंत्री जी की विशेष जो है उनका कृपा रही है कि स्काउट गाइड संगठन की जम्बूरी जो सड़सठ साल पहले हुई थी उन्नीस सौ छप्पन में जयपुर में, उसके बाद कोई जम्बूरी नहीं हुई। तो जम्बूरी का आयोजन उनका अपना सपना था और वो सपना आज साकार होने जा रहा है। पूरे भारत का जो है ये अट्ठारहवीं राष्ट्र, इससे पहले सत्रह स्काउट गाइड जम्बूरी हो चुकी है और सत्रह स्काउट गाइड जम्बूरी में सबसे अधिक संख्या इस राष्ट्रीय जम्बूरी में होने की जो है प्रस्ताव लेकर के चला और उस पर कार्य पैंतीस हज़ार की संख्या का जो है यहाँ पर जो है ये जम्बूरी हो रही है। तो सबसे बड़ा जो हमारे सामने जो है एक टास्क था कि पैंतीस हज़ार बच्चों को बिठाने के लिए एक स्टेडियम की आवश्यकता है और वो स्टेडियम जो है बहुत उम्दा लेवल का हो, हाई लेवल का हो, मजबूत हो और बच्चे उसको एंजॉय कर सकते, क्योंकि आकर्षण पूरी जम्बूरी का आकर्षण जो होता है वो एरिना होता है और उस एरिना में ही सभी प्रकार के प्रोग्राम्स, कल्चरल प्रोग्राम है, एक्टिविटी है, गतिविधियाँ हैं, वो सभी इस एरिना में होती है। एरिना में बैठक व्यवस्था बच्चों को बहुत अच्छी मिले, इसके लिए हमने प्रयास किया है कि यहाँ पर ये दस स्टेप आप देख रहे हैं इस स्टेडियम में जहाँ बच्चे बैठेंगे, हर ब्लॉक में दस स्टेप है और दस स्टेप को जो है कवर किया नीचे बांस और बल्लियों से, बल्लियों की मजबूत बल्लियों को लेकर के उसको कवर किया है। इतना भी ध्यान रखा कि कहीं दीमक की कोई प्रॉब्लम नहीं, उसका ट्रीटमेंट भी पूरा इसमें पहले यहाँ पर किया है। उसके बाद ये स्टेडियम बना है और बनने के बाद आप देख रहे हैं कि लगभग प्लाइयों से इसको मजबूती से देखा है और इसको तीन सौ बच्चों को कैपेसिटी से अधिक बच्चों को बिठा करके इसका जो है टेस्ट भी किया है कि कहीं कमज़ोर किसी प्रकार से ना हो। तो आप देखें इस जो स्टेडियम के अंदर जो बना है लगभग सोलह गेट इसमें होंगे एरिना के अंदर। इसमें वीआईपी गेट हमारे जो माननीय जो भी मुख्य अतिथि हमारे होंगे उनके लिए रोस्टम जो है जो बना हुआ है चालीस बाई पैंतीस कर पंद्रह फीट हाइट पर एक रोस्टम बन रहा है जो हमारा मुख्य मंच होगा और उसके दोनों तरफ जो है वीआईपी गेट होंगे। दोनों साइड पर जो है हमारे अधिकारी जो होंगे वीआईपी अधिकारी होंगे, गैलरी होगी। इस प्रकार जनरल अधिकारियों की और जन साधारण व्यक्तियों के लिए गैलरी होगी। और उसके बाद ये दस स्टेप में जो स्टूडेंट्स, जो स्काउट और गाइड जो पूरे भारत से वर्ल्ड से आएँगे, वो इस पर बैठेंगे। तो बैठने की दृष्टि के उनको ध्यान में रखते हुए एक तो स्पेस हमने जो अन्य जम्बूरियों में ये प्राय देखा जाता है कि इसका जो स्पेस जो हमने यहाँ पर तीन फीट लिया है वो लगभग दो ढाई फीट ही होता है, बच्चों को बैठने में सुविधा कम रहती है, एक तो उसको विशेष ध्यान दिया गया है। दूसरा इससे की खासियत रहेगी, विशेषता रहेगी कि यहाँ पर जो प्लाई, मजबूत प्लाई का उपयोग किया है, जो पहले की जम्बूरियों में फंटे या बांस या बल्ली से ही वो स्ट्रेचर तैयार किया जाता है, तो बच्चों को बैठने में, लंबे समय तक बैठने में असुविधा रहती है। इसके साथ में यहाँ अगर देखें तो बच्चे नीचे जब देखते थे उसमें बैठने के बाद तो पहले ओपन दिखता था, उससे गिरने का डर रहता था, रिस्क भी रहती थी। लेकिन इस जम्बूरी में हमने इसको पैक करा, कारपेट बिछा करके बच्चों को किसी प्रकार का कोई रिस्क नहीं हो। तो ये मैं जहाँ तक सोचता हूँ, मैंने भी बारह जम्बूरी अटेंड करी है और उन बारह जम्बूरियों का अनुभव जो मुझे मिला है कि अब तक की जम्बूरियों से सबसे बेस्ट जो है ये एरिना यहाँ पर तैयार किया जा रहा है। जैसा कि आपने बताया अभी कि जयपुर के स्टेडियम से भी जब जस्ट डबल कैपेसिटी का ये स्टेडियम यहाँ बन रहा है। टोटल ये लकड़ी और इससे तैयार किया जा रहा है। इसमें अभी तक एक लाख बल्लियों का उपयोग किया जा चुका है और अब लगभग पिचहत्तर हज़ार बल्लियाँ अभी और इसमें लगभग उपयोग होने की स्थिति है। इंदौर के जो है गिरधारी एंड सन्स जो इस स्टेडियम को तैयार कर रहे हैं और इससे पहले पांच जम्बूरियों को तैयार करने का अनुभव भी उन्हें ही रहा है। ये पूरा एरिना जो है लगभग जो ये इधर आप देखेंगे कि इस साइड पर एक हज़ार फीट लंबा है और 1400 फीट इस साइड पर चौड़ाई पर इस तरीके से आउल आकार का ये एरिना है। और इसमें बीचों बीच जो सौ बाई सौ का एक मंच तैयार हो रहा है, जो सामान देख रहे हैं अभी बीच में रखा हुआ है, वो सौ बाई सौ के मंच पर विभिन्न जो है आकर्षण सांस्कृतिक कार्यक्रम वगैरह होंगे। इस पूरे एरिना में हज़ार इंटू चौदह सौ का जो एरिया है, जब जम्बूरी के बच्चे इस पर आएंगे तो उसके बाद यहाँ पर जो कल्चर एक्टिविटी होगी, हमारी बहुत सारी एक्टिविटी पूरे एरिना के अंदर लगभग पाँच हज़ार, आठ हज़ार, दस हज़ार बच्चे मिलकर के भी इस गतिविधि को यहाँ पूरे इस एरिना में खड़े होकर कल्चरल प्रोग्राम को करेंगे। तो इस प्रकार से ये मुख्य आकर्षण हमारा जो है इस जम्बूरी का ये रहेगा हमारा एरिना।
तो एरिना यहाँ का मुख्य आकर्षण रहेगा क्योंकि इसे अस्थायी तौर पर भले ही बनाया गया हो, लेकिन सबसे खासियत जो है इसमें कि एक तो इसकी कैपेसिटी बहुत ज़्यादा कैपेसिटी है, अस्थायी रूप से बनाने के बावजूद भी इसकी जो सजावट है वो ज़बरदस्त तरीके से की गई है ताकि जम्बूरी में आने वाले तमाम लोगों की जो नज़र है उस पर रहे और वो तारीफ़ करते रहें कि किस तरीके से इसे एक बेहतरीन तरीके से बनाया गया।
और।
तो मैं आपका साथी लूणा राम पाली।